हेलो गाइस, तो कैसे हो आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है रोहित कुमार और आज हम B.sc 2nd year की बुक अलजेब्रा और उसका चैप्टर नंबर 3 Cyclic Group की Theorem- 3.1.9 को आज हम सोल्व करेंगे, ठीक है। तो ये थ्योरम आपने पढ़ लेनी है और ये आई हुई एच पी यू 2019 में आई हुई है, जो पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थ्योरम हो सकती है आपके लिए, ठीक है। तो ये आपने समझनी है कैसे की, की हुई है बुक में और मैं कैसे करूँगा इसको, ठीक है। आपको फील आ जाएगा एक, ठीक है। तो जैसे मैंने स्टेप क्यों है आपने वैसे ही फॉलो करने हैं, ओके। तो करते हैं अब हम इसको स्टार्ट। तो ये रही आपके पास थ्योरम, ठीक है। अब देखो लिखना क्या है, सबसे पहले Cyclic Group का है ना, इनफाइनाइट में मांगा हुआ है, ठीक है। तो let G is equal to cyclic group में हमेशा आंसर 1 आएगा एक किसी, ठीक है। बी ए इनफाइनाइट, ठीक है, Cyclic Group मैंने शॉर्ट लिख दिया, ठीक है। अच्छा, x belongs to G be any element, मान लिया, ठीक है, x belongs to G be any element, ठीक है। देखो x इक्वल टू ए की पावर m ले लूँ, सर ये m कहाँ से आ गया यार? m क्या है, एक इंटीजर है, r क्या है, एक इंटीजर है, n क्या है, एक इंटीजर है। तो इंटीजर की वैल्यू 0 1 2 3 0 पुट करके देखो तो a की पावर 0, तो x की वैल्यू 1 आ जाएगी, a की पावर 0 क्या होती है, 1 होती है, तो x की वैल्यू 1, a की वैल्यू 1, तो चीज़ सेटिस्फाई हो रही है, ठीक है। अच्छा जी, अब इसको मैं ऐसे कैसे लिख सकता हूँ, दिस इम्प्लाइज a की पावर 1 इंटू एम कर सकता हूँ। बोलो फील आया तभी तो आंसर यही आएगा, ठीक है, इतना क्लियर है ना, लिख दो उसको, कोई बात ना, ठीक है। अच्छा जी, इसको मैं ए इनवर्स 1 और माइनस इनवर्स 1 एम कर सकता हूँ। सर ये कहाँ से आ गया, अब हो क्या रहा है ये अलजेब्रा, अलजेब्रा है, अलजेब्रा फील समझो उसकी, ठीक है। अब देखो जब ये माइनस माइनस क्या हो जाएंगे प्लस, तब भी तो आंसर यही आएगा, तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ। सर बड़ा ख़राब अलजेब्रा है ये, कोई बात ना, देखो देखो क्या हो जाएगा, ठीक है। और m belongs to I, m क्या है एक, सॉरी आई क्या है, एक इंटीजर है, ठीक है, इंटीजर को बिलोंग करेगा, ठीक है। और m भी क्या है, एक इंटीजर है, ठीक है। अच्छा, z has to generate, ठीक है, a and a inverse one, ठीक है। अच्छा अब j क्या है, ठीक है, इसका भी आंसर 1 आने वाला है, कैसे सर? A अपॉन ए करूंगा तो 1 ही तो आएगा आंसर, ठीक है। देखो ए के ऊपर है, जे इनवर्स में नीचे जाएगा तो डिवाइड में, तब भी आंसर ए 1 बनाना है आंसर आपको, ठीक है। हाँ जी, चलो करते हैं आगे। लेट B belongs to G, पहले ऊपर x belongs to, अब b belongs to G, b any generator of G, ठीक है। तो जी के साथ हम ये जनरेट कर सकते हैं, एक जी का बी के साथ ए तो ले लिया, अब बी लेना है, ठीक है, बी की वैल्यू भी कहीं ना कहीं वन मिल जाएगी, ठीक है, इतना तो क्लियर है। अच्छा जी, अब आगे करते हैं, ए बिलोंग्स टू जी, ये है समझने वाला, ठीक है। जब भी ए बिलोंग्स टू जी लेना है तो आपका फंक्शन बी आएगा, ठीक है, क्या आएगा आपका फंक्शन बी आएगा, जैसे कि g is equal to V, ठीक है। तो आपने लिखना कैसे है, a is equal to B की पावर एन, ये लिखना है। अब देखना क्या आएगा, b belongs to G and g is equal to A, ठीक है, तब आपका function b is equal to A की पावर एम, ये आएगा आपका यहाँ से, ठीक है। ऐसे ही करना है आपने ये, ठीक है। अच्छा जी, अब आगे देखो, इसको उठा लो, ए की पावर बी की पावर एन, ठीक है। अच्छा जी, इक्वल टू दिस इम्प्लाइज ले लो, ए है ना, ठीक है, और बी की वैल्यू कितनी है, ए की पावर एम, मैंने पुट कर दी, और ऊपर क्या है एन, तो उसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ए की पावर एम एन, ठीक है। बोलो इतना क्लियर है फील के साथ। ऐसे ही है, ऐसे ही अब हम नेक्स्ट पेज पे करते हैं। देखो इतना तो लास्ट में आ गया था हमारा, ठीक है। तो a is equal to A की पावर एम एन मैंने लिख दी है, ठीक है। अच्छा जी, ये देखो ए की पावर एम एन है, ये इक्वल टू में ना, ये इक्वल टू में ना, ये ए डिवाइड में चला गया, ठीक है। अब यहाँ पे बच जाएगा ई, ओके, ई बच जाएगा, बच जाएगा ना, ठीक है, या तो वन बच जाएगा, ओके। अच्छा जी, अब देखो आगे क्या करना है, ई ये ऊपर जाएगा, ठीक है, ए एम एन और ए इनवर्स वन, ठीक है, E is equal to A M N minus one लिख सकता हूँ इसको मैं, ठीक है। इतना तो आ गया ना फील के साथ। अब देखो ये क्या है, ऑर्डर है, ठीक है, तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, ऑर्डर ऑफ ए, पावर को उठाना है, ठीक है, order of A M N minus one, ठीक है, तो विच इज़ इनफाइनाइट, ठीक है, जो भी पावर में मिलेगी वो इनफाइनाइट में मानी जाएगी, ओके। अच्छा जी, अब आगे कैसे करना है, अब इस फंक्शन के साथ ही खेलना अब हमने, ठीक है। तो एम एन माइनस वन, ठीक है, इक्वल टू जीरो में कर दो, तो अब तो बच्चों वाला क्वेश्चन हो गया है, M N is equal to one, ठीक है, तो एम की वैल्यू निकाल दो यहाँ से, वन अपॉन एन आ गया आपके पास, ठीक है। तो what M N belongs to I, और एम और एन क्या है, एक इंटीजर आपके पास, ठीक है। तो आगे मैं इधर कर देता हूँ, ठीक है, तो आपका आंसर यहाँ तक है, ठीक है। अब आ, अब आपने आगे क्या करना है, m is equal to N plus minus one, ये कहाँ से आ गया सर जी, देखो एम और एन क्या है, इंटीजर है, तो इंटीजर कितने टाइप के होते हैं, दो टाइप के होते हैं, एक प्लस में भी होते हैं और एक माइनस में मिल, मिलते हैं, ठीक है। तो ऐसे पुट कर दिया, ठीक है। अच्छा जी, b is equal to.
क्या आता है, एक फंक्शन आया था, आपने देख लेना है b is equal to a m, ठीक है। कहाँ पे आपको मैं बता भी देता हूँ, ये आया था आपका b is equal to a m आया था ना, मैंने इन दोनों में से कोई भी फंक्शन उठा लो, b is equal to a n उठा लो, b is equal to sorry a is equal to b n उठा लो, या तो b is equal to a m उठा लो। एम की जगह पे क्या पुट कर दो, प्लस वन पुट कर दो, तो बी की पावर ए वन आ गया, ठीक है। तो आपका क्या आंसर आ गया, अब इसको डिवाइड में ले जाओ तो इसका आंसर क्या बन जाता है, ए इनवर्स वन, मतलब डिवाइड में हमें क्या मिलेगा, ए इनवर्स वन मिलेगा, ठीक है। तो आपका ये क्वेश्चन ऐसे होएगा, ठीक है। तो ऐसे ही मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.